C.I.E.T. N.C.E.R.T. Presents Trilingual Dictionary of History for Schools इतिहास, विद्यालेयों के लिए तृभाशी शब्द कोश तारीख की लुगत, स्कूलों के लिए सहलसानी Letter B, Index, Word and Page Number Banjara Page 12 Baoli Page 12 Barter System Page 12 Baasholi Page 13 Bataai Page 13 Begaar Page 13 Benami Page 13 Bhaga Page 13 Bhaga Dugha Page 14 Bhakti Bhakt Bhakti Movement Page 14 Bhikkhu Bhikkhuni Page 14 Black and Red Wear B and R W Page 15 Black Death Page 15 Bodhi Sattva Bodhi Sattva Page 15 Bolshevik Bolshevism Page 16 Bourgeois Bourgeoisie Page 16 Bracket Page 16 Brahmadeya Page 16 Brahammi Script Page 17 Buddhism Page 17 Buddhist Councils Page 18 Now let's move Now let's move to the Dictionary of History Page 12 Banjara The term refers to the trader nomads who constantly moved from one place to another, buying and selling goods at profitable rates. In medieval times, they played a significant role in the Indian economy by supplying food grains from villages to towns and cities, and also to distant areas. They moved in caravans that were called Tanda. A Tanda generally comprised six to seven hundred persons, including the families of Banjaras and their oxen or pack animals, loaded with various kinds of merchandise. How important their role was at that time can be understood by the fact that Sultan Alauddin Khilji, 1296 to 1316 CE, had utilized their services to supply food grains to Delhi. The Banjaras continue to thrive in the central and north-western parts of India, even today. Banjara इस शब्द का तात्पर्य उन खाना बदोश व्यापारियों से है, जो निरंतर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर लाभकारी दरों पर माल खरीदते और बेचते थे. मध्यकाल में गावों से कस्वों और नगरों में अनाच्च की आपूर्ती द्वारा उन्होंने भारती अर्थ व्यवस्था में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी. वे कारवां बना कर घूमते थे, जिन्हें टांडा कहा जाता था. ऐसे एक टांडे में आमतौर पर छे साथ सो लोग होते थे, जिन में बन्जारों के परिवार और वे भिन्न प्रकार की सामग्रियों से लदे माल धोने वाले बैल खच्चर आदी जानवर भी होते थे. उस समय उनकी भूमिका कितनी महत्वपूर्ण थी, इसका पता इस बात से ही चल जाता है कि सुल्तान अलाओदिन खिल जी 1296 से 1316 ईस्वी ने दिल्ली को अनाच की आपूर्ती कराने के लिए इन बन्जारों की सेवाई ली थी. आज भी भारत के मध्धे और उत्तर पश्च्चमी भागों में बन्जारों का अस्तित्व बना हुआ है. बन्जारे इस इस्तिला से मुराद खाना बदोश ताजिर हैं जो नफबख्ष कीमतों पर समानों की खरीद फरोक्त के लिए एक से दूसरी जगा मसलसल मुन्तकिल होते रहते थे. उन्होंने एहदो वस्ता में गाउं से कजबों, शेहरों और दूर दराज इलाकों तक गिजाई अशिया इरसाल करके हिंदुस्तान की इक्तिसादियात में एहम किरदार अदा किया था. ये एक काफला बना कर गूमते थे जिसे टांडा कहा जाता था. पंजारों के एले खाना और बेल के मुक्तलिफ किसम के लगाया जा सकता है कि सुल्तान अलाओदीन खिलजी 1296 से 1316 ने गिजाई अशिया को देली पहुचाने के लिए इनकी खिद्मात हासिल की थी. आज भी हिंदुस्तान के वस्ती और शुमाली मगरिबी इलाकों में बंजारे मौजूद हैं. बावली. The term refers to step wells that were found in many medieval structures such as forts, palaces, temples, mosques, tombs, etc. in parts of western India and Delhi region. These step wells were constructed for various purposes such as storing drinking water, harvesting rainwater and keeping the structures cool. The baoulis often catered to the water needs of travelers as well. A good example is the गंधक की baoulie which is situated near the दरगाह of Khwaja Qutubuddin Bakhtiyarka की in महरोली in Delhi. बावली. ये शब्द उन सिर्धीदार कुओं के लिए प्रयुक्त किया जाता है जो अनेक मध्ययुगीन इमारतों जैसे किलों, महलों, मंदिरों, मस्चिदों, मक्बरों आदी में पाए गए हैं. ये बावलियां विभिन प्रयोजनों जैसे पेजल के संग्रहन, वर्षा जल संग्रहन, एवं इमारतों को ठंडा रखने के लिए बनाई जाती थी. इन बावलियों से अकसर यात्रियों की भी जल संबंधी जरूरतें पूरी होती थी. गंधक की बावलियां ऐसी ही एक बावलियां है, जो दिल्ली के महरोली क्षित्र में ख्वाजा कुतुबुद्दिन बख्तियार काकी की दरगाह के पास स्थित है. बावलि, इस इस्तिला से मुराद जीनेदार कुएं हैं, जो मगरिबी हिंदुस्तान और मदाफत दहली के मुक्तलिफ इलाकों में एहदोवस्ता की बहुत सी इमारतों, मसलन गिलों, महलात, मंदिरों, मस्जिदों, मकबरों वगेरा में पाए गए हैं. ये बावलियां मुतादिद मकासित के तहद, मसलन पीने का पानी जमा करने, बरसाद के पानी को जमा करने और इमारतों को ठंडा रखने के लिए बनाई गई थी. इस से मुसाफिरों की पानी की जरूरतें भी पूरी हो जाती थी. इसकी एक बहतर मिसाल, दरगा, ख्वाजा, कुतुबुद्दीन, बक्तियार, काकी के करीब, महरौली, देली में बनाई गई गंदक की बावली है. बार्टर सिस्टेम evidence of coinage in India can be dated to circa 6th century BCE. Prior to this time, the Vedic texts mentioned words such as hiranyakanda, suvarna, pada, etc. But, these are not taken as full-fledged coins by modern numismatists, that is those who study coins. Nonetheless, the advent of coinage did not mean the end of barter system as it co-existed with the monetary system for a very long time. Barter system still continues in certain pockets of India. वस्तु विनेमय प्रणाली ये आदान प्रदान की एक प्रणाली है जिसके तहत वस्तुओं और सेवाओं की अदला बदली मुद्राओं या सिक्कों के बिना की जाती है. विनेमय की ये प्रणाली प्राचीन समय में व्यापक इस्तेमाल में थी. हाला कि भारत में मुद्राओं के प्रचलन का प्राचीनितम साक्ष लगभग छठी शताब्दी इसापूर्व से मिलता है. इस सिपूर्व वैदिक ग्रंथों में हिरन निपिंड, सुवर्ण, पाद, आदिशब्दों का उल्लेख मिलता है. लेकिन मुद्राशास्त्री उन्हें पूर्ण विकसित मुद्रायन नहीं मानते. सिक्कों के आगबन से वस्तु विनिमय प्रणाली का अंद नहीं हो गया था. बलकि सिक्कों के इस्तिमाल के साथ साथ वस्तू विनिमय प्रणाली भी बहुत लंबे समय तक चलती रही थी वस्तू विनिमय प्रणाली आज भी भारत के कुछ हिस्सों में चल रही है निजाम तबादला ये एक निजाम तबादला है जिसके तहट करंसी या सिक्कों के इस्तिमाल के बगएर अशिया और खिद्मात का लेंदेन किया जाता है ये निजाम तबादला कदीम जमाने में बहुत ज्यादा राइच था अलबता हिंदोस्तान में उवली सिक्कों का वाजी सभूत छटी सधी कبل मसी में मिलता है इस से कبل वैदी मतवर में हरन न पिंड भाद हुए जैसे अलफाज का जिक्र मिलता है लेकिन आलम सिक्का के जदीद माहिरीन याने सिक्कों का मुताला करने वाले इन्हें मुकमल सिक्कों के तौर पर नहीं लेते ताहम सिक्कों के चलन का मतलब ये नहीं है कि निजाम इतबादला खत्म हो चुका था बलके यह अरसाए दराज तक सिक्का जाती निजाम के साथ जारी रहा निजाम इतबादला हिंदुस्तान के मखसूस इलाकों में अब भी जारी है बशोली The term refers to a style of miniature painting that developed in Himachal Pradesh in the late 17th century This style was known for boldness and intensity in its miniatures Popular themes of बशोली paintings were the portrayal of local rulers, gods from Hindu mythology, etc The most famous बशोली miniature was भानुदत्ताज रासमंजरी बशोली ये लगुचित्रकला की एक शैली है जो सत्रभी शताबदी के आखरी दशक में Himachal Pradesh में विकसित हुई थी ये शैली अपने लगुचित्रों में अभिव्यक्ती की निर्भीकता और गंभीरता के लिए प्रसिद्ध है बशोली चित्रकला के लोकप्रिये विशे, स्थानिये शासकों, हिंदु मिथकों के देवी देवताओं आदी के चित्रांकन थे सरवाधिक प्रसिद्ध बशोली लगुचित्र भानुतत्त की रासपंजरी थी बशोली इस इस्तिला से मुराद मुख्तसर पैमाने की नकाशी यानि छोटी तस्वीरों की नकाशी का एक तर्ज है जिसे सत्रवी सदी के अवाकिर में हिमाचल परदेश में फरोग हासिल हुआ ये तर्ज छोटी तस्वीरों में अपने घहरे रंग और मगनती सी कशिश की वज़ा से मशहूर थे बशौली मुसवरी का मशहूर मरकजी मौजू इलाकाई हुक्मरानों, हिंदूओं के देवी देफताओं वगेरा की तस्वीर कशी था भानुदत की रासमंजरी बशौली की नहायत मशहूर नकाशी थी बटाई इस term refers to the method of land revenue collection in kind during the Mughal period in India Under this system, after the harvest was over, crops used to be stocked and divided on the basis of prior agreements between the state and the cultivator The system was also known as भाउली बटाई इस शब्द का तातपर भारत में मुगलकाल में भूर आजस्व को वस्तु के रूप में वसूल करने के एक तरीके से है इस तरीके के अंतरगत फसल को काट कर एक जगा एकठा कर लिया जाता था और फिर राज्यत अथा किसान के बीच पहले से हुए समझोते के तहत उसका बटवारा कर दिया जाता था इस तरीके को भाउली भी कहा जाता था इस इस्तिला से मुराद हिंदुस्तान में मुगल एहद में माल गुजारी वसूल करने के एक तरीके से है जिसके तहत माल गुजारी अजनास की शकल में वसूल की जाती थी इस तरीके के तहत फसलों को काट कर एक जगा जमा करके मुहाइदे के मुताबक किसान और रियासत के दर्मियान तक्सीम किया जाता था ये तरीका भाउली के नाम से भी जाना जाता था बेगार The term refers to labor which used to be imposed on the lower sections of society by zamiddars and other officials of the state without paying any wage in return Hence, this labor was also referred to as forced labor A certain form of this practice also prevailed in ancient India This was known as vishti See also vishti बेगार इस शब्द का प्रयोग, जमिदारों तथा राज्य के अन्य सरकारी अधिकारियों द्वारा समाच के निम्न वर्गों पर थोपे जाने वाले श्रम के लिए किया जाता है इस श्रम के बदले इन वर्गों को कोई वेतन नहीं दिया जाता था इसलिए इस श्रम को जबरन लिये गए काम अथवा बेगार के नाम से भी जाना गया इस प्रथा का एक मिलता जुलता रूप प्राचीन भारत में भी प्रचलित था जोसे विष्टी के नाम से जाना जाता था विष्टी भी देखें बेगार इस इस्तिला से मुराद वो मजदूरी है जो जमीनदारों या रियासती अफसरान की जानिब से बगेर किसी इजाजत के समाज के निशले तबकों पर आईद की जाती थी चुनाचे ये मजदूरी बंदूआ मजदूरी के तौर पर भी जानी जाती थी इस तरह की मजदूरी कदीम हिंदूस्तान में भी राईच थी इसे विष्टी के नाम से भी जाना जाता था मजीद देखें विष्टी बेनामी The term literally refers to property transactions made in the name of a fictitious person or a third party In the whole process, the real beneficiary remains unnamed There were several such transactions taking place in Bengal under the permanent system of land revenue This gave rise to an entirely new class of landowners who increasingly displaced an older one See also permanent settlement बेनामी इस शब्द का प्रयोग संपत्ती के ऐसे लेंदेन के लिए किया जाता है जो किसी कल्पित व्यक्ती या तृतिये पक्ष के नाम में किये जाते है इस संपूर्ण प्रक्रिया में असली लाभार्थी बेनाम रहता है बंगाल में भू राजस्व के स्थाई बंदोबस्त के अंतरगत अनेक बेनामी सौदे किये गए थे इस से भू स्वामियों के एक नए वर्ग का उदै हुआ जिसने आधिकारिक तोर पर पुराने वर्ग का स्थान ले लिया स्थाई बंदोबस्त भी देखें बेनामी इस इस्तला का लफजी मفہूम फर्जी शक्स या तीसरी पार्टी के साथ जायदात का लेन देन है इस पूरे मरहले में हकीकी फाइदा पाने वाले का नाम मालूम नहीं हो पाता बंगाल में माल गुजारी के मुस्तकिल बंदोबस्त के तहट इस तरह का लेंदेन हो रहा था इस लेंदेन से जमीन के मालकों का बिलकुल एक नया तरीका वुजूद में आया जिसने धीरे धीरे कदीम मालकों की जगा ले ली मजीद देखें मुस्तकिल बंदोबस्त on their produce such as wheat, barley, rice etc. by the kings in ancient India. Bhaaga used to be generally fixed at one-sixth of the produce from circa 6th century BCE onwards. It was deemed to be a payment received by the king or the state in lieu of the protection which they provided to their subjects. This could also be because the king used to be considered the legal owner of all land in his kingdom. See also, भाग दुगः भाग ये एक संस्टुत शब्द है, जिसका अर्थ है हिस्सा. वो हिस्सा प्राचीन भारत में शासकों द्वारा क्रिशकों से उनकी उपज, जैसे गेहुं, जो, चावल आदी पर एक कर के रूप में लिया जाता था. ये आमतौर पर उपच का छठा हिस्सा होता था. छटी शताब्दी इसा पुर्व से राजस्व का ये हिस्सा राजा या शासन का अधिकार माना जाता था, जिसे वे प्रजा को सुरक्षा प्रदान करने के बदले लेते थे. ऐसा इसलिए भी था, क्योंकि राजा को उसके राज्य की सारी जमीन का विधिसम्मत स्वामी मान लिया जाता था. भाग दुग भी देखें. भाग ये संस्कृत लवज है जिसके माईने हिस्सा है, जिसे गदीम हिंदुस्तान में बाजशा काश्टकारों से उनकी पैदावार, मसलन गेहूं, बाजरा और चावल वगेरा की शकल में बतौर महसूल लेता था. आम तोर पर भाग तकरीबन माबाद छटी सदी कबल मसी से ही पैदावार का छटा हिस्सा मुकरर किया जाता था. खयाल किया जाता था कि बाजशा या रियासत इसे अपनी रियाया से इस तहफुस के और बतौर महसूल लेता था, जो वो अपनी रियाया को फराहम करता था. वो इसलिए भी ले सकता था कि बाजशा खुद को अपनी सल्तनत में तमाम जमीनों का मालिक तसवर करता था. मजीद देखें, भाग दुख. भाग दुख. The term occurs in the Rig Veda, that is, circa 1500 to 1000 BCE. It was used to refer to the representative of king who collected the भाग from the subjects. See also, भाग. भाग दुख. इस शब्द का प्रयोग, रिगवेद, अर्थात, लगभग, 1500 से 1000 इसा पूर्व में मिलता है. इस शब्द का इस्तिमाल, राजा के उस प्रतिनिधी के लिए किया जाता था, जो प्रजा से भाग इकठा करता था. भाग भी देखें. भाग दुख. इस इस्तिला का इस्तिमाल, रिगवेद, यानि तक्रीबन 1000 से 1500 कबल मसी में हुआ है. इसका इस्तिमाल बाद्शा के उस नुमाइंदे के लिए किया जाता था, जो रियाया से भाग वसूल करता था. मजीद देखें भाग भक्ति भक्त The term refers to the devotional form of worship which developed in India based on personal love of God. In this form of worship, the devotees, who are called भक्तas, seek ultimate union with their chosen deity through adoration and absolute self-surrender. Such adoration of the qualities of the deity is often expressed through the chanting of names, composition and singing of devotional songs and undertaking pilgrimages. See also भक्ति movement भक्ति भक्त इस शब्द का प्रयोग भारत में विकसित व्यक्तिगत प्रेम पर आधारत उस उपासना पधति के लिए होता है, जो इश्वर के प्रती व्यक्तिगत अनुराक पर आधारत है. इस उपासना पधति में भक्त आराधना और आत्मसमर्बन के माध्यम से अपने अभीष्च देव के साथ अंतिम जुडाव की इच्छा करते हैं. अभीष्च देव के गुड़ों की ये आराधना, प्राह, नाम कीर्तन, भक्ति गीतों की रचना, उनके गायन और तीर्थ यात्राओं के माध्यम से अभीव्यक्त की जाती है. भक्ति आंदोलन भी देखें. भक्ति भक्त इस इस्तिला से मुराद इबादत में इनहिमा की शकल है, जिसे हिंदुस्तान में माबूद हकीकी से जाती महबत की बुनियात पर तरक्की मिली. इस तरीका इबादत में इबादत गुजार जिसे भक्त कहा जाता है मुकमल खुद सुपुर्दगी और अकीदत मंदी के जरीए मुन्तखिब माबूद से मुकमल तौर पर मिल जाने की कोशिश करता है माबूद से इस तरह की अकीदतों का इजहार अक्सर वबेश्टर नामों का विर्द जाहिदाना नजमें लिखकर और गाकर नेजो नियास के जरीए किया जाता है मजीद देखें भक्ती तहरीक भक्ती मूफ्मेंट Beginning in the 8th to 9th centuries, भक्ती मूफ्मेंट during the medieval period lasted until the 16th century In the southern parts of India, the movement was popularized by the Nayanars, i.e. worshippers of Shiva and Alvars, i.e. worshippers of Vishnu In northern India, the movement revolved around Rama and Krishna In general, the bhakti movement exhibited two trends Saguna bhakti, i.e. devotion of God with attributes and Nirguna bhakti, i.e. devotion of God without attributes Shree Chaitanya, Surdas and Tulsidas represented the tradition of Saguna bhakti whereas Sant Kabir, Guru Nanak and Dadu Dayal represented the ideal of Nirguna bhakti भक्ती आंदोलन 8-9 शताब्दी में शुरू हुआ भक्ती आंदोलन मध्यकाल में 16 शताब्दी तक बना रहा भारत के दक्षणी हिस्से में भक्ती आंदोलन को नयनार और आलवार भक्तों ने लोकप्रिये बनाया जुक्रमशा शिफ और विष्णों के भक्त थे उत्तर भारत में राम और कृष्ण इस आंदोलन के केंद्र में रहे सामानित भक्ती आंदोलन के दो रूप सामने आए सगुण भक्ती अर्थात साकार ईश्वर की आराधना और निर्गुण भक्ती अर्थात निराकार इश्वर की आराधना श्रीचतन्य, सूर्दास और तुलसीदास सगुण भक्ती परंपरा का प्रतिनिधित्व करते थे जबकि संत कबीर, गुरुनानक और दादु दयाल निर्गुण भक्ती परंपरा के प्रतिनिधि थे भक्ती तहरीक भिक्खु भिक्खु नी इन शब्दों का प्रयोग बॉद्ध धर्म को मानने वाले स्त्री और पुरुष अनुआईयों के लिए होता है। ये ग्रियस्त जीवन छोड बॉद्ध संग में प्रविष्ठ होकर भिक्षा द्वारा अपना जीवन यापन करते हुए मठीये नियमों का पालन करते हैं। इस परंपरा की शुरुआत बॉद्ध के जीवनकाल के दौरान ही हो गई थी और ये परंपरा आज भी जारी है। भिक्कू, भिक्कुनी इस इस्तिलाहत से मुराद बॉद्ध मत के वो मर्दोजन पैरोकार हैं जिनोंने घरेलू जिंदगी तरक कर दी हो और इन्हें इस शर्त के साथ बॉद्ध संग में शामिल कर लिया गया के वो राहे बाना उसूलों के तहत भीक के सहारे जिंदगी बस तहुना ब ब जार बॉद्ध म्याई ब फ म्या और इन्हें इस अजिंगी इस बॉद्ध भण मेंका गाहँटी ड रॉद्ध इस बॉद्ध के सरMost Biak on the ringsfam अरॉद ज जिस दोills मार्ष बॉद्ध सपूना चलों के एक सबसूद ऑपा स्बघ्ध के साधै कोना ओर्वservice resultados and red-ware pottery is generally wheel-made and its characteristic forms include shallow dishes and deeper bowls. The earliest use of this pottery type goes back to the beginning of the 2nd millennium BCE and these continue to be in use for nearly 2 millennia. However, there are marked regional variations and the B and RW associated with megalithic burials are often distinguished from other varieties. Kale and Lal Patre ये पक्की मिट्टी के बर्तनों की एक किस्म थे जो भीतर से व किनारों पर काली तथा बाहर से लाल होती थी. ऐसा माना जाता है कि इन पात्रों को आग में उंधा रखकर पकाये जाने के कारण इनका रंग अंदर से काला हो जाता है. इस किस्म के पात्र भारत के विभिन्न हि पिछली तश्त्रियों और गहरे प्यालों की शकल के हैं. इस प्रकार के बर्तनों का प्राचीनतम प्रयोग दूसरी सहसराब्दी इसापूर्व में होता था. लगभग दो हजार वर्षों तक इनका प्रयोग जारी रहा. किन्तु ये पात्र सब जगा एक जैसे नहीं थे. उनमें क्षित्रिये भिन्नताएं पाई जाती थी. महापाशाणिये समाधी स्थलों में पाए गए काले और लालपात्र अकसर अन्य खिस्मों से अलग हैं. मिट्टी के सियाह और सुर्ख बर्तन. इस इस्तिला से मुराद मिट्टी के बर्तन की एक किस्म है जिसका अंदरूनी हिस्सा और किनारा, सियाह और जाहिरी हिस्सा सुर्ख होता था. कि आंदी हालत में आग में पकाने की वज़ा से बर्तन का अंदरूनी हिस्सा सियाह हो जाता था. इस किस्म के बर्तन हिंदुस्तान में असार-े-कदीमा के मुक्तलिफ मकामात से दर्याफ्त हुए हैं. सियाह और सुर्ख बर्तन आम तौर पर चाक यानि वील के जरिये तैया किये जाते थे जिनमें खास तोर पर कम गहरी तश्तरियां और ज्यादा गहरी प्यालियां शामिल थी. इस किस्म के बर्तनों का इस्तिमाल सबसे पहले दूसरे हजारे कबल मसी में हुआ था और ये तकरीबं दो हजार साल जारी रहा. ताहम, इलाके के एतबार से ये मुक्त अलिफ थे. Black Death The term refers to the outbreak of plague on an epidemic scale in several parts of Western Europe between 1346 and 1350, which resulted in a sharp decline in the European population. According to one estimate, nearly one-third of all Europeans became victim of this disease in the 14th century, Since the body of the deceased was turning black after death, this disease, that is plague, was popularly being called the Black Death. Kaali Moth इस शब्द का प्रयोग 1346 से 1350 के दौरान पश्च में यॉरप के अनेकों भागों में महामारी के रूप में पहले प्लेक के लिए किया गया. इस कारण से यॉरपिय जनसंख्या में भारी कमी आई थी. एक अनुमान के अनुसार, चौधवी शताब्दी में यॉरप की लगभग एक तिहाई आबादी इस रोग का शिकार हो गई थी. चूँकि बृत्यू के बाद रोगी के शरीर का रंग काला हो जाता था, इसलिए उसे काली मौत कहा जाता था. सियाह मौत यानि वबाई मौत. इस इस्तिला से मुराद 1346 और 1350 के दर्मियां मगरिबी यॉरोप के मुतादिद इलाकों में बर्पा होने वाला ताउन का मर्ज है, जिसके नतीजे में यॉरोप की अबादी में नहायत तेजी से कमी आई. एक अंदाजे के मुताबिक, चौदवी सदी में यॉरोप की तक्रीबन एक तिहाई अबादी इस मर्ज की जद में आ गई. चूंकि मरने के बाद जिस्म सियाह हो जाता था. इसलिए इस मर्ज, यानि ताउन को आम तौर पर सियाह मौत कहा जाता है. Bodhi Sattva. This is a Sanskrit term which means one destined to become a Buddha. According to the Jatakas, i.e. Buddhist texts which narrate the story of the Bodhi Sattvas, the Buddha had undergone several births prior to becoming the Enlightened One, i.e. Buddha. All those previous lives of the Buddha are referred to as Bodhi Sattvas. The idea of the Bodhi Sattva was known to the earliest form of Buddhism, i.e. Theravada or Sthaviravada, the orthodox school of Buddhism. However, this idea gained greater importance with the rise of Mahayanism during the early centuries of the Common Era. Bodhi Sattvas were perceived as deeply compassionate beings who accumulated merit through their efforts, but used this not to attain personal Nibanna, i.e. Nirvana, and thereby attain liberation from the world. Rather, they used their accumulated merit to help others. Page 16 Bodhi Sattva Bodhi Sattva's Bodhi Sattva Bodhi Sattva Bodhi Sattva अवलीन बुधमत याने ठेरवाद और सथा विरुवाद बौधमत का रसीखल इत्याद फिरका में मारूफ था। ताहम इप्तिदाई इस्वी सदियों में मायानियत के इर्तिका के साथ इस नजरिये को ज्यादा एहमियत मिली। बौधिस्तों के बारे में खयाल किया जाता था कि वो नहायत रहम दिल थे और उन्होंने अपनी जद्दो जहद से अपने अंदर बुजूर्गी के औसाफ पैदा कर लिये थे जिनका इस्तिमाल इन्होंने अपनी जाती निर्वान यानी निजात और तर्क दुनिया के लिए बल्कि दूसरों की मदद के लिए किया था The Bolshevik Party was formed in 1903, after a split in the Social Democratic Party. The Bolsheviks were led by V.I. Lenin and were in a majority, whereas their opponents, the Mensheviks, who were in a minority, were led by Martov. See also Socialism. Bolshevik Bolshevik vaad इस शब्द का प्रयोग प्रथम विश्वयुद्ध से पहले के वर्षों में रूसी मार्क्सवादियों द्वारा विक्सित क्रांतिकारी समाजवात के लिए किया जाता है. इस तरह के समाजवात का प्रतिनिदित्व करने वाली Bolshevik Party सर्वहारा वर्ग अर्थात प्रॉलितेरियत की सशस्त्र कांती और उत्पादिन के साधनों के राष्टिय करणों में विश्वास रखती थी. बॉल्शविक पार्टी 1903 में उस समय अस्तित्व में आई जब रूस में सोशल डेमोक्राटिक पार्टी दो दलों यानि बॉल्शविकों और मेंशविकों में बढ़ गई थी. वी आई लेनिन के अनियुआई जो बहुमत में थे बॉल्शविक कहे जाते थे जबकि उनके विरोधियों को जो अल्पमत में थे और जिनका नेत्रित्व मार्तौफ के हाथ में था में शविक कहा जाता था. समाजवाद भी देखें। बॉल्शविक बॉल्शवियत इस इस्तिला से मुराद एक तरह का इश्टराकियत इनकलाब है जिसे पहली आलमी जंग से कबल रूसी माक्सियों ने फरोग दिया. बॉल्शविक पार्टी इश्टराकियत की ऐसी शकल की नुमाइंदगी करती है जिसमें मेहनतकश तबके के मसला इनकलाब और पैदावार के तमाम जराय को कौमियाने में यकीन किया जाता था. 1903 में सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी में फूट पढ़ने के बाद बॉल्शविक पार्टी की तश्कील अमल में आई. बॉल्शविक का काईद वी आई लेनिन था जिसे अकसरियत हासिल जबके इसके मुखालिफ मेंच्विक जिसका काईद मारतौफ था अकलियत में थे. मजीद देखें इस्तराकियत. bourgeois, bourgeoisie. This is a word of French origin. It indicated the new professional middle class comprising traders, money lenders, small manufacturers and others who contributed towards the transition of the European society from a feudal to an industrial capitalistic economy and society. bourgeoisie. The word bourgeoisie is a plural form of the word bourgeoisie. See also capitalism. bourgeois, bourgeoisie. फ्रांसीसी उद्भव का ये शब्द, व्यापारियों, सहुकारों, छोटे विनर्माताओं और अन्य ऐसे नए व्यावसाइक मध्यमवर्गों का सूचक है, जिन्होंने सामन्ती अर्थ्व्यवस्था और समाज को एक उद्योगिक पून्जिवादी अर्थ्व्यवस्था और समाज के रूप में बदलने में महत्वपूर्ण योगदान दिया, बुर्जवाजी शब्द, बुर्जवा शब्द का ही बहुवचन रूप है, पून्जिवाद भी देखें, बुर्जवा, बुर्जवाजी, ये फ्रांसी लवज है जिससे मुराद ताजिर, सहुकार, चोटे सनतकार और दूसरे जदीद पेशावरों पर मुश्तमिल मतुसाथ तपका है, जिसने पूरे ये उरोपियन समाज को जागिरदारी से सनती सरमाएदाराना मईशत में मुन्तकिल कर दिया था, और समाज को बदलने में नुमाया किरदार अदा किया, लफ्द बुर्ज पीस of wood or stone or metal which is used to carry weight or support a statue, an arch, a beam or a shelf being projected from or overhanging a wall. Brackets can be carved, cast or moulded. These can be used simply for ornamental purposes also. Brackets, दिवारगीर, ताक वास्तुकला में इस शब्द का प्रयोग लकड़ी या पत्थर या धातु के एक छोटे टुकड़े के लिए होता है, जो सहारा देने या भार संभालने के लिए दिवार से बाहर निकला होता है. ये किसी मूर्ती, महराब, बीम या टांड को सहारा देने के काम भी आता है. ब्रैकेट उकेर कर, धाल कर या साचा बना कर भी तयार किये जाते हैं. ये पोड़ रूप से सजावटी भी हो सकते हैं. दिवार गिरी महस तजीनी मकसद के लिए भी हो सकता है. ब्रहमदेय इस संस्कृत शब्द का प्रयोग भूमी के एक ऐसे टुकड़े के लिए किया जाता था, जो ब्रहमनों को दान में दिया गया हो और जिस पर कोई कर नहीं लगता हो. ब्रहमदेय ये एक संस्कृत श्तिला है जिसका इस्तिमाल ब्रहमनों को अतिया में दी गई माल-गुजारी से मस्तसना जमीन के लिए किया जाता था. ब्रहमी स्कृप्ट The term refers to a script which was used for writing languages like Sanskrit, Prakrit and Tamil in ancient India as opposed to the Armaik. In this script, the letters are written from left to right. The earliest evidence of the use of this script is found in Ashokan inscriptions, i.e. mid-3rd century BCE. However, some recent finds from Anuradhapura in Sri Lanka suggest a relatively earlier development of this script, i.e. circa 6th and 4th centuries BCE. Most scripts used to write Indian languages are derived from Brahammi. This script also spread outside the subcontinent to Tibet and Southeast Asia. ब्रहमी लिपी अनुरादापुर से प्राप्त कुछ आधुनिक लेखों से पता चलता है कि इस लिपी का विकास कुछ पहले अर्थात लगभग छटी से चौथी शताब्दी ईसापूर्व के बीच हो चुका था. भारतिये भाशाओं को लिखने के लिए प्रयुक्त की जाने वाली अधिकांश लिपियों की उत्पत्ती ब्रहमी से ही हुई है. इस लिपी का प्रसार उप महाद्वीब से बाहर तिब्बत और दक्षन पूर्व एशिया तक भी हुआ. इस इस्तिला से मुराद वो रस्मुलखथ हुई जिसका इस्तिमाल कदीम हिंदुस्तान में प्राकृत, संस्कृत और तमिल जबानों को लिखने के लिए किया जाता था. अरामी रस्मुलखथ के बरक्स इसमें हर्फ बाइं से दाएंजानिब लिखे जाते हैं. इस रस्मुल खत के इस्तिमाल का अवलीन सबूत अशोक के कुद्बों वस्त तीसरी सदी कबल मसी में मिलता है अलबता श्री लंका के अनुराधापुर से हालिया कुछ आसार बरामद हुएं हैं जिन से अंदाजہ होता है के इस रस्मुल खत का इस से कबल यानी तकरीबन छटी और चौथी सदी कबल मसी में फरोग हो चुका था हिंदुस्तानी जबानों को लिखने के लिए ज्यादतर रस्मुल खत बरहमी रस्मुल खत से माखूज हैं ये रस्मुल खत बर्रे सगीर से बाहर तिब्बत और जुनूब मश्रिकी एशिया तक पहला हुआ था. BUDDHISM The term refers to the religion which is founded on the teachings of Gautama, the Buddha, circa 6th century BCE. The essential doctrines of the Buddha's teachings are best expressed in the four noble truths. Dukha, i.e., there is suffering. Dukha Samudaya, i.e., it has a cause. Dukha Nirodha, i.e., it can be removed. and Dukha Nirodha Marga, i.e., path to remove suffering. The principal texts of Buddhism are called Tripitaks. Those are Vinaya, Sutta and Abhidhamma Pitaka. The ultimate goal of the Buddha's teaching was to help all human beings attain the Nirvana, i.e., salvation, which means the release from the cycle of birth and death. To achieve this goal, Buddha laid down the Arya Ashtanga Marga, i.e., the noble eight-fold path, consisting of Samyak Drishti, i.e., right view, Samyak Sankalpa, i.e., right intention, Samyak Vaak, i.e., right speech, Samyak Karma, i.e., right action, Samyak Ajiva, i.e., right livelihood, Samyak Vyayam, i.e., right effort, Samyak Smriti, i.e., right mindfulness, and Samyak Samadhi, i.e., right concentration. Most of the teachings of the Buddha were codified in the first Buddhist council. Over the years, the monastic order of Buddhism was split into two main branches, namely the Hinayana, i.e., the smaller vehicle, and Mahayana, i.e., the greater vehicle. Subsequently, several other sects of Buddhism, like Vajrayana, Tantrayana, also came into existence. Under the patronage of Ashoka, Buddhism spread far beyond India to many parts of Central, Western, and South and Southeastern Asia. Buddhism also spread far and wide through the efforts of scholars, monks, pilgrims, traders, and travelers. See also Bodhisattva, Buddhist councils, Hinayana, Mahayana. Boddha Dharma ये गौतम बुद्ध की शिक्षाओं पर आधारे धर्म, अर्थात छठी शताब्दी इसापूर्व है, उनके धर्म का मूल मंत्र, चार आरे सत्वों में अभिविक्त किया गया है. दुख, अर्थात इस संसार में दुख है, दुख समुदय, अर्थात दुख का कारण है, दुख निरोध, अर्थात इसे दूर किया जा सकता है, दुख निरोध मार्ग, अर्थात दुख निवारन मार्ग, बौद धर्म के प्रमुख ग्रंथों को त्रिपटक कहा गया है, ये हैं विनए, सुत्थ और अभिधम पिटका, बुद्ध के उपदेशों का परमलक्ष मनुष्य जाती को निर्वान प्राप्ती में मदद करना था, निर्वान का तातपर्य जन्म और मृत्यों के चक्र से मुक्ति दिलाने से है, इस उदेश्य की प्राप्ती के लिए बुद्ध ने अश्टांगिक मार्ग की शिक्षा दी, जिसके अंतरगत सम्यक दृष्टी, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्म, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृती और सम्यक समाधी आते हैं, बुद्ध की अधिकांश शिक्षाओं को प्रथम बौध संगीती में संकिलित किया गया है। समयोपरांत बौध धर्म दोशाखाओं में बढ़ गया। हीनयान अर्थात छोटा वाहन और महायान अर्थात बड़ा वाहन। धीरे धीरे बौध धर्म के कई अन्य संप्रदाय भ अशोक के सनरक्षन में बौध धर्म भारत से बाहर मध्य, पश्चिम और दक्षन तथा दक्षन पूर्व एशिया के कई इलाकों में फैला। बौध धर्म व्यापारियों, विद्वानों, भिख्षूं, तीर्थ यात्रियों तथा अन्य यात्रियों के प्रवासों से भी दूर दूर तक फैला, बोधी सत्व, बोध संगीतियां, ही नयान, महायान भी देखें। पेज 18 बोधमत इस इस्तिला से मुराद गौतम बुध छटी सदी कबल मसी की तालिमात पर मुबनी मजब है। बुध की तालिमात के लाजमी उसूलों को चार एहम सदाकत के तोर पर बयान किया जाता है। और अभिदम पितक बोध की तालिमात का बुन्यादी मकसद निर्वान यानि निजात के हुसूल में तमाम इंसानों की मदद करना था। निर्वान का मतलब पैदाईश और मौत के चक्कर से छुटका रहा है। इस मकसद के हुसूल के लिए बोध ने हशस्त मार्ग की बुनियाद रखी। हशस्त मार्ग हैं समीक द्रिष्टी यानि सही नुकताय नजर, समीक संकल्प यानि सही नियत, समीक वाक यानि सही कौल, समीक कर्म यानि सही अमल, समीक अजीव यानि सही रिज्क, समीक व्यायाम यानि सही कोशिश, समीक स्मृती यानि सही तवज्जो और समीक समाधी यानि सही मुराकबा बॉद्ध की बेशतर तालिमात की तद्वीन पहली बुद्धिस्ट काउंसिल में हुई मरूर जमाने के साथ बॉद्ध का राहेबाना सिलसिला दवाहाम शाक यानि हीनियान यानि छोटी चक्री और महायान यानि अजीम चक्री में तकसीम हो गया बाद में बॉद्ध मत के कई दूसरे फिरके वजरियान तंत्रियान भी वजूद में आये अशोक की सरपरस्ती में बॉद्ध मत बैरून हिंद वस्त मगरिबी जनूबी और जनूबी मगरिबी एशिया में पहला बॉद्ध मत दानिश्वरों, राहिबानों, मजभी सियाहों, ताजिरों और मुसाफिरों की कोशिशों की बदॉलत दूर दराज इलाकों तक पहला मजीद देखें बॉद्धी सत्व, बॉद्ध मत की कौंसिल, हीन्यान, महायान बुद्धिस्ट कांसिल These were assemblies convened after the Maha Parinirvana, i.e. demise of the Buddha, to compile his teachings and to settle doctrinal disputes which arose within the Sangha. There have been four such historic councils. The first of these councils was held at Rajagriha, i.e. the capital of Magadha, in circa 5th century BCE. The Vinayak Pitaka, i.e. dealing with monastic rules, and the Sutta Pitaka, i.e. dealing with Buddha's sayings, are said to have been finalized, i.e. adopted, in this council. The second council was held at Vaishali, the capital of Lichavis, presently in North Bihar, probably a century after the Buddha's demise, i.e. circa 4th century BCE, when the Buddhist Sangha was split into two on the issues of Buddha's teachings and monastic discipline. Aimed at resolving the issues of schism, in the Buddhist Sangha, Ashoka had convened the third council at Pataliputra, i.e. modern Patana, then capital of the Mauryan Empire, in circa 247 BCE. The Abhidhamma Pitaka, dealing with the metaphysical aspect of Buddhism, was compiled in this council. The fourth council was convened under the patronage of Kanishka, in circa 1st or 2nd century CE, and is usually associated with the formal rise of Mahayana Buddhism. Henceforth, the traditionalists were categorized as Hinayani. This council is known for preparation of commentaries on the Buddhist scriptures. See also, Buddhism, Hinayana, Mahayana. Baudh Sangeetiaan, Baudh Sangeetiaan, ऐसी परिशदे थी, जो Gautam Buddh के महा परिनिर्वान, अर्थात, बृत्यू के बाद, इनके उपुदेशों का संकलन करने, और संग में उत्पन हुए सैध्धान्तिक विवादों का समाधान करने के लिए बुलाई गई थी. ऐसी चार एतिहासिक परिशदे हुई. इन में से पहली संगीती राजग्री अर्थात मगत की राजधानी में पाँचवी शताबदी ईसापूर्व में आयूजित की गई थी. इस संगीती में विनय अर्थात मठीय नियम और सुत्त अर्थात बुद्ध के कथनों पिटकों को अन्तिम रूप दिया गया था. दूसरी संगीती संभवतह बुद्ध के मृत्यू के एक सौ साल बाद वैशाली अर्थात लिच्छवीयों की राजधानी वर्तमान उत्तरी विहार में चौथी शताबदी ईसापूर्व में आयोजित की गई जहां बुद्ध संग बुद्ध की शिक्षाओं और निर्णय न को लेकर दो भागों में विभक्त हो गया तीसरी संगीती अशोक के तत्वावधान में पाटली पुत्र अर्थात मौरे सामराज्य की राजधानी वर्तमान पतना में 247 ईसापूर्व में हुई बौद्ध धर्म के आध्यात्मिक पहलू से संबंधित अभिधम्म पिटक को इसी संगीती में संकलित किया गया था चौथी संगीती लगभग पहली अत्वा दूसरी शताबदी ईसा में कनिश्क के तत्वावधान में हुई इस संगीती का संबंध आमतोर पर महायान बौद्धर्म के आपचारिक उदय से जोड़ा जाता है इसके बाद से परंपरावा इसादी बौद्धों को हिनयानी की इश्रणी में रखा जाने लगा ये संगीती बौद्ध धर्म गरंथों पर टीकाएं तयार करने के लिए जानी जाती है बौद्ध धर्म हिनयान महायान भी देखें बौद्ध की कौनसिलें इन से मुराद वो इजलास हैं जो गौतम बौद्ध की महापरी निर्वान यानी वफात के बाद इनकी तालिमात की तद्वीन और संग में होने वाले उसूली इखतलाफात के तस्विया के लिए मुनाकिद किये गए थे इस तरह की चार तारीख साज कौनसिले हुई हैं पहली कौनसिल पांचवी छटी कबल मसी राजगरिह यानी मगद की दारुल हुकूमत में मुनाकिद हुई थी कहा जाता है कि कौनसिल में विने पिटक यानी राहेबाना उसूल और सत्थ पिटक यानी अकवाले बुद्ध की तरवीन अमल में आई तूसरी कौनसिल गालिबन बुद्ध की वफात याने चौथी सदी कबल मसी के एक सो साल बाद लिछवियों की राजधानी वैशाली मौझूदा शुमाली बिहार में मुनकिद हुई थी जिसमें बौद्ध संग बुद्ध की तालिमात और राहेबाना उसूलों की बुनियाद पर दो हिस्सों में तकसीम हो गई अशोक ने बौद्ध संग के इखतिलाफी मसाईल को हल करने के मकसद से तीसरी कॉंसिल 247 कबल मसी पाटली पुत्र यानी मौझूदा पटना उस जमाने में मौरियाई हुकूमत की दारुल हुकूमत में मुनकिद कर दी थी इस कॉंसिल में अबिदम पिटक की तर्वीन मुकमल हुई जो के बौद्मत के माबाद अब्तिदाई पहलों से मुतालिक है चौथी कॉंसिल तकरीबन पहली या दूसरी सदी ईस्वी में कनिश की सदारत में मुनकिद हुई और हजब मामूल बौद्मत में महायान मकतबा फिकरे का रस्मी इर्तिका अमल में आया इसके बाद रिवायत पसंदों को हीनियान के जुम्रे में रखा ये कॉंसिल बौद्मत की मजहभी किताबों की तफसीर के लिए मशहूर है मजीद देखें बौद्मत हीनियान महायान Letter B of Trilingual Dictionary of History for Schools ends here Read by Suchitra Gupta and Mohamed Saad Trilingual Dictionary You were just listening to this presentation Project Coordination Rajesh Nimesh Subject Coordination Dr. Shima Shukla Ojha Project Advise Dr. Bharti Kaushik Technical Coordination Batilang Lingdo Assistance in Production Tanu Gupta Framework Advise Ajit Horu Production Coordination Vandana Arimardhan Produced and Directed by Vimlesh Chaudhary And this presentation is brought to you by CIET NCERT New Delhi, India